हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। आज हम आप लोगों के लिए सूजी का एक ऐसा हलवा लेकर आए हैं जो दूध में भिगो के हम बनाएँगे और बहुत टेस्टी होता है। तो एक कप हमने यहाँ पे सूजी ले लिया है इस हलवे को बनाने के लिए और जिस कप से मैंने सूजी लिया है फ्रेंड्स, आप उसी कप से दूध भी ले लीजिए एक कप। दोनों बराबर बराबर मात्रा में रखिए। तो दोनों इसको अच्छे से मिक्स करके अगर आप चाहें तो रात भर के लिए, आजकल सर्दियाँ हैं तो रात भर के लिए भिगो के रख दीजिए, या आप जल्दी में हैं तो आधा घंटा पहले भिगो लीजिए। दूध आपका रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। अब यहाँ पे हमने जो है एक पैन ले लिया है, उसमें हमने जितनी हमारी सूजी थी उतना ही हम चीनी ले लेंगे। एक कप चीनी ले लेंगे और चार कप पानी ले लेंगे। और थोड़ा सा पानी मैंने और ले लिया है आधा कप, उसका रीज़न मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। चलिए अपनी सूजी को देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो है कम से कम एक घंटे के बाद मैंने इस सूजी को चेक किया है तो सूजी ने पूरा पानी एग्जॉर्ब, जो दूध था वो एकदम एग्जॉर्ब कर लिया है हमारा और बिल्कुल भी गीला नहीं है। तो इसको हमने मिक्स कर दिया है और जिस कढ़ाई में मैंने घी डाला था फ्रेंड्स, उसी में मैं इसको डालकर भूनूंगी। तो आप जब इसको कढ़ाई में डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा घी डाल के ही, अभी मैंने दो चम्मच घी डाला है। वैसे तो इस हलवे में फ्रेंड्स घी की मात्रा उतनी होती है कि अगर आपने एक कप सूजी लिया है तो एक कप चीनी और एक कप ही घी लगता है। लेकिन अब क्योंकि सर्दियां हैं तो अभी हम थोड़ा-थोड़ा घी डाल रहे हैं, जितना हमको ज़रूरत होगी उतना ही जो है बा, बा बीच बीच में हम डालते जाएंगे अगर हमको लगेगा कि घी कम है, क्योंकि सब लोगों के, चलिए मैं तो अभी एक कप डाल दूंगी साथ में, लेकिन सब लोगों के पास नहीं इतना अवेलेबल होता है, तो उनके लिए मैं बता रही हूँ कि आप लोग ऐसा ये ना सोचें कि हमारे पास अगर एक कप देसी घी नहीं है तो मैं ये हलवा नहीं बना सकती हूँ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में आप घी डालते जाइए। आप थोड़ी क्वांटिटी में भी इस हलवे को बनाएंगे, ये हलवा उतना ही टेस्टी बनेगा, क्योंकि ये लास्ट में जब हलवा एकदम बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, तो ये घी अपना पूरा रिलीज़ कर देता है, छोड़ देता है। तो थोड़ा सा घी में देखिए, अब हमारी सूजी जैसे जैसे भुन रही है वैसे ये सूखी होती जा रही है और मैं थोड़ा थोड़ा घी इसमें ऐड करती जा रही हूँ। जिस तरीके से मुझको क्वांटिटी है चाहिए घी की, हलवे की जितना हमको ज़रूरत लगेगी, मैं उसी तरीके से इसको जो है लेती जाऊँगी। और फ्रेंड्स, इसमें जो है हाथों की और कंधों की बहुत मसाज होती है इस हलवे को बनाने के लिए, क्योंकि इतनी मेहनत आपको सूजी के हलवे में और जो है गाजर के हलवे में बिल्कुल नहीं लगती है जितना ये जब हम दूध भिगो के रखते हैं।
इसको बनाने में लगती है। तो देखिए धीरे धीरे ये भुनता जा रहा है, इसका कलर भी चेंज हो रहा है फ्रेंड्स। और उधर मैंने चाशनी अपनी दिखा दी है, मैंने थोड़ी सी केसर उसमें ऐड किया है फ्रेंड्स। और ये लीजिए सूजी हमारी भुन गई है। अब जब सूजी भुन जाए तो इस स्टेज पर मैंने दो चम्मच जो है बेसन ऐड कर दिया है इसमें। इसी बेसन के लिए ही मैंने आधा कप पानी एक्स्ट्रा डाला था उसमें। चीनी मैंने एक्स्ट्रा नहीं किया था फ्रेंड्स, अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाते हो तो आप चीनी एक्स्ट्रा कर लीजिए, मेरा उसी में बैलेंस आएगा एक कप चीनी में ही। तो अब बेसन हम लास्ट में इसलिए डालते हैं फ्रेंड्स क्योंकि सूजी को भुनने में टाइम लगता है और बेसन जल्दी भुन जाता है। अब फिर मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया है इसमें, फिर मिक्स करके जो है अब वैसे घी अब ये भुन के तब तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। थोड़ा थोड़ा घी मैं डाल के भून रही हूँ, ये भुन के तब तैयार हो जाएगा। देखिए ये अलग अलग तो हो गया है। अब अब हमारा एक बार जैसे ही बेसन भुन जाएगा वैसे ही जब ये भुन जाएगा तब इस ये घी छोड़ने लगेगा। एक चम्मच इलायची पाउडर इसी स्टेज पर मैंने ऐड कर दिया है इसमें फ्रेंड्स। और चाशनी आप उधर देख लीजिएगा फ्राई पैन में, ये देखिए अब ये हलवा हमारा भुन के तैयार हो गया है। थोड़ी थोड़ी चाशनी मैं डाल रही हूँ। मैंने इसमें कोई फूड कलर नहीं डाला है फ्रेंड्स, चाशनी में मैंने थोड़ी सी केसर डाला है, बस इसीलिए हल्का सा कलर आ रहा है। अगर आपको इस हलवे का डार्क कलर चाहिए तो आप जो है इसमें फूड कलर ऑरेंज कलर डाल लीजिए, लेकिन मैंने सिर्फ केसर ही डाला है इसीलिए हल्का कलर आ रहा है। ये हलवा आप कलर पे बिल्कुल मत जाइए, ये वैसे इतना टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। इसका सिर्फ टेस्ट देखिए बहुत अच्छा होता है और ये बहुत हेल्दी भी होता है। सब लोग कहते हैं कि बहुत ताकत होती है, मम्मी पापा ये लोग बोलते हैं बड़े बुज़ुर्ग कि दूध में भिगोई हुई सूजी जो होती है उसकी ताकत डबल हो जाती है, तो ये बहुत ताकती भी होता है हलवा। सर्दियों में हमें नहीं ज़्यादा बना सकते हैं तो एक दो बार तो बना के ज़रूर खा लेना चाहिए। तो इसी तरीके से देखिए थोड़ा थोड़ा पानी करके मैंने ऐड किया है और जो लम्स थे जब ये पकने लगेगा तो एकदम से ख़त्म हो जाएंगे फ्रेंड्स। और देखिए कितना शाइन है सूजी में। और इसी स्टेज पर मैं इसको सुखा लूँगी। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ये हमने पिस्ता, काजू और बादाम बारीक बारीक चॉप करके रखा था, इसको मैंने फ्राई नहीं किया है, लेकिन ये जो नारियल है ये मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है फ्रेंड्स घी में। और रोस्ट कर क्या लिया है, मेरे पास रोस्ट करा हुआ था, अगर कर रोस्ट करा नहीं होता तो मैं आपको दिखाती रोस्ट करते समय। और तो मैंने वही डाल दिया है, बारीक बारीक हमने चिप्स कटर से कट कर लिया था। तो देखिए फ्रेंड्स ये हलवा हमारा बनके तैयार हो रहा है। अब सबसे लास्ट में मैं आधा चम्मच घी इसमें और ऐड कर दूंगी और उसके बाद इसको मिक्स कर दूंगी। अब ये हलवा बिल्कुल तैयार है। इसी स्टेज पर आप अभी थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देंगे तो ये थिक हो जाएगा एकदम भी, लेकिन ये हलवा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है।
और बहुत टेस्टी है। एक बार ज़रूर आप मेरे कहने से ये हलवा ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा इसका टेस्ट। अब आप देख सकते हैं किनारे किनारे पर और बीच में हर जगह आपको घी ही घी दिखाई पड़ रहा है। इस स्टेज पर आप सूजी को एक साइड में अगर कर देंगे तो आपका पूरा घी एकदम अलग हो जाएगा। आप चाहेंगे, अगर आप नहीं खाना चाहते होंगे तो उस घी को किसी कटोरी में पलट सकते हैं। जब यही है हलवा की एकदम अच्छे से भुनने की, बहुत टेस्टी होने की और परफेक्ट हलवा बनने की पहचान है। आप उधर देखिए कढ़ाई में इस हलवे ने एकदम भुन जब जाता है, ये हलवा तैयार होता है फ्रेंड्स, तो सारा घी रिड्यूस हो जाता है। वीडियो को आप लोग स्किप मत करिएगा, ज़रूर देखिएगा लास्ट तक, तभी आप समझ पाएंगे कि इस हलवे की ताकत एक्चुअली में है क्या। तो घी देखिए आप किनारों पे, और बहुत टेस्टी फ्रेंड्स ये हलवा बन के आया है। चलिए हम प्लेटिंग करते हैं। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दिया है। तो अगर आपको हमारी इस हलवे की रेसिपी पसंद आएगी तो आप अपने ही चैनल Mummy's Kitchen को ज़रूर Subscribe कीजिएगा, वीडियो दूसरों को भी शेयर कीजिएगा, पास ही में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा फ्रेंड्स, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो प्लेट में हमने हलवा निकाल दिया है फ्रेंड्स, और अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा बादाम डाल देती हूँ और पिस्ता की कतरन और काजू थोड़े से बारीक बारीक, और थोड़े से ये नारियल मैंने बचा के रखे थे गार्निशिंग के लिए, तो इसको मैं लगा देती हूँ। आपको एक चम्मच में मैं उठा के दिखाती हूँ हलवे को, आपको खिला के दिखाती हूँ यूँ कहें तो। देखिए फ्रेंड्स, और बताइएगा कमेंट करके ज़रूर आपको कि हमारे इस दूध में जो भिगोई हुई सूजी का हलवा है इसका टेक्सचर कैसा लगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।